पिछोर थाना अंतरकत ग्राम नाया गाउं गजोरा में रविवार की शाम एक हिर्दय विदारग घटना ग्रम में दो सगी भेनों की जिन्दा जल कर मौथ हो गए दोनों बच्चियों के शब भूसे के धेर में से निकाले गए जबकी दो बच्चों को ग्रामीडो नेर्थ सक कोशर बचा लिया आग लगने के कारूनों का खुलासा नहीं हो सका है पुलिस ने मर्ग कायम कर विवेचना प्रारम कर दी है प्राप्त जानकारी कनुसार ग्राम नयागाउं गजोरा निवासी क्रिपाल सिंग अपनी खेट पर बने मकान पर रहता है यहीं पर मकान से थोड सेरे भाइबेन अभीजीत्व समीक्षा के साथ खेल रही थी अचानक जोपडी में आग लग गई और उसमें से धुआ उठने लगा जब जोपडी में से धुआ उठते हुए बच्चों के स्वजनों वां अन्य ग्रामिनों ने देखा तो वैं दौड कर वहां गए आग में से अभीजीत्व समीक्षा को बाहर निकाल लिया जब कि भूसे के धेर में छिपकर बैटी हुई शिवांशी वा नित्या ग्रामिनों को नजर नहीं आई अभीजीत्व समीक्षा भी आकी घटना से डर गया और उन्होंने भी शिवांशी वां नित्या के अंदर फसे होने के के बारे में नहीं बताया इसी दौरान आग भड़क गई तो स्वजनों ने फायर ब्रिगेट को फोन लगाया जब फायर ब्रिगेट ने आने के बार आग बुझाई तो देखा कि दोनों बच्चियां भूसे के धेर में जली हुई पड़ी थी मासूम बच्चियों को मासूम के जिन्दा जलने की खबर के बाद से पूरिश्चियों कि आग लगते चपरी में तो दो बच्चे से लगें कैसे कैसे लग गई आग अचानक ना जाने तो तिन बच्चे खेल रहे दें कोई तार मारू से लगते हुए पता नहीं अभी काय से लगी है कभी काय से लगी किसकी थी टपरिया तो पता नहीं चला आग काय से लग गई तो क्या रखाता उसमें सामान क्या रखाता भूसा जल गया है तो बच्चियां वहां खेल रही थी दोना बच्चियां यह अधी खाली अधी थोड़ी कित्ते वजे लगी है कि अब यह चाहिए पांच वजे इरकांज लगी बच्चियां यह दोनों निकाल नहीं बागी की कहा हैं बागी की दो चपड़िया में छुप गई उनको तेखना ही पाई पिर अंदर छुप गई नहीं जल गई वो जब त